हाय एवरीवन, आप सब कैसे हैं? I hope you all are fine. मैं हूं अंजलि और vloggeranjali चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ omellete waali bread. तो बहुत बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही बढ़िया यमी डिलीशियस रेसिपी है। दो एग ब्रेक कर लिए, इसमें थोड़ा थोड़ा सा थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च और थोड़ा सा हमने यहाँ पर डाला है हल्दी पाउडर, थोड़ा सा चिकन मसाला। सारे मेजरमेंट मैंने स्क्रीन पे लिख दिए हैं। और इसमें डालेंगे दो चम्मच दूध। दूध से क्या है ना, सॉफ्ट हो जाता है, वो क्रीमी हो जाता है थोड़ा सा एग और बढ़िया टेक्सचर आता है। तो इस तरीके से उसे फेंट लेंगे बढ़िया करके। और उसके बाद बस क्या करना है, एक प्याज कट कर लीजिए बढ़िया से। एक प्याज कट कर लेंगे अच्छे से, इसे बारीक चॉप कर लेंगे, जितना भी चाहें तो चॉपर से भी कर सकते हो। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो हरी मिर्च, अगर आपको ज़्यादा लग रही है तो कम भी डाल सकते हैं या और भी ज़्यादा डाल सकते हैं। तो यहाँ पे दो हरी मिर्च डालिए और तवे पे डालेंगे हम दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल और इसे थोड़ा गर्म कर लेंगे और चारों तरफ ना इसे तवे पे फैला लेंगे बढ़िया करके, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल को बिल्कुल गर्म करके ही यूज़ किया जाता है, तो इसलिए इसको तवे पे ही इस तरीके से धुआँ उठने तक गर्म कर लीजिए। देखिए बस इसके बाद क्या करना है, इसमें हमने डालना है प्याज और प्याज को सौते कर लेंगे, हरी मिर्च भी इसके साथ ही, हरी मिर्च भी इसके साथ ही सौते कर लेंगे। और तकरीबन यहाँ पर मैं एक मिनट तक इसे सौते करूँगी, बस गोल्डन कलर, थोड़ा सा पिंकिश गोल्डन कलर हो जाए प्याज का, जलाना नहीं है बिल्कुल भी। और इस तरीके से भूनते रहेंगे। देखिए थोड़ा क्रंची बनी रहती है इससे प्याज। और बस यहाँ ऐड कर देंगे हम हमारा ये omellete वाला जो हमने एग का जो घोल बनाया है ये। बस इसको इस तरीके से स्प्रेड करने के बाद अब बस यहाँ पे हमें क्या करना है, एक स्लाइस लेना है और उसे इस तरीके से लगा देना है। उसके बाद एक सेकंड बाद इसे पलट के लगा देना है दोबारा से। देखिए इस तरीके से बेसिकली हम क्या कर रहे हैं कि इस स्लाइस को अच्छे से एग पिला रहे हैं। ये समझ लीजिए कि ये जो ब्रेड है ना, ये सब सोख कर लेगी जितना भी हमारा ये एग है। बस इसी तरीके से दोबारा एक बार पलट देंगे और इस तरीके से थोड़ा पोक कर देंगे इसको, है ना, प्रिक कर देंगे ताकि ब्रेड जो है ना अंदर से सॉफ्ट हो जाए और एग अंदर तक ब्रेड में चला जाए। तो इस तरीके से चारों तरफ से कवर कर देंगे और बिल्कुल इस तरीके से आप बना के देखिएगा, बिल्कुल आपको अंडे का टेस्ट ही नहीं आएगा, ना ब्रेड का अलग टेस्ट आएगा। ऐसा लगेगा पता नहीं दोनों मिक्स करके हम क्या ही खा रहे हैं, बहुत बढ़िया लगेगा। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसे प्रेस कर देंगे। यहाँ पे इस तरीके से प्रेस करते जाएंगे और थोड़ा सा दो तीन मिनट, एक मिनट रखेंगे बस, दो तीन मिनट नहीं। और इस तरीके से इसे पलट देंगे। ये देखिए यहाँ पर भी हम इसे प्रेस कर देंगे। तो क्या होगा ना, जब ब्रेड हमारा सारा अंडा सोख लेगी तो इस तरीके से वो फैलती चली जाती है, सॉफ्ट होती चली जाती है, एग और ब्रेड एक ही हो जाता है। तो इस तरीके से इसे अच्छे से दबा देंगे, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया करके हमें लो फ्लेम पे इसे सेक लेना है अच्छे से। बस थोड़ा थोड़ा सा हल्का पिंकिश सा कलर आ जाए, एग हमारा कुक अंदर से कच्चा नहीं होना चाहिए, बस इतना ही सेकना है। एक दो बार ही पलटने में ये हो जाएगा। देखिए इस तरीके से हमने इसे सेक लेना है। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, क्विक है और बहुत कोई भी इसे बना सकता है, बहुत आसान है। तो यहाँ पर आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल की जगह आप बटर भी यूज़ कर सकते हो, देसी घी यूज़ कर सकते हो, आपके ऊपर है। और यहाँ और भी मसाले डाले जा सकते हैं, इसमें हरा धनिया वगैरह यूज़ कर सकते हैं, कैप्सिकम डाल सकते हैं, टमाटो डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर है। ये बिल्कुल बेसिक सा मैं egg omellete waali bread बना रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे ट्रायंगल में काट लिया है और भी छोटे पीसेस में आप कट कर सकते हो। देखिए इसमें साइड से आप देख पा रहे हैं कि अंडा भी बिल्कुल पूरा कुक हो गया है और ब्रेड भी पूरी कुक हो गई है। तो देखिए ये तो इस तरीके से हमने दो पीस करके सर्व कर दिया है और इसे चटनी के साथ, सॉस के साथ आप सर्व कर सकते हो। गर्मा गर्म खाइए, बहुत बढ़िया रेसिपी है, बनाइएगा ज़रूर, एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को ऑन कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए नए वीडियो का। तो देखिए कितनी बढ़िया यमी है और मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy. ये देखिए कितनी बढ़िया रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी है, एक बार ज़रूर बनाना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।